जिन्दगी होस्तों से भरी हो तो कोई कमजोरी इंसान को कभी भी आंगे बढ़ने से नहीं रोख सकती है इंसान अपनी हिम्मत से ऐसे कारणामे कर सकता है जिसे अच्छे अच्छे अनभवी इंसान असंभाव मानते हैं ऐसे कई इंसान हैं दुनिया में जो अपनी जिद पूरी करके सब को हरान कर देते हैं आज की स्टोरी भी एक ऐसी ही बेटी की है जिसे बचपन में पोलियो हो गया था वो ठीक से चल भी नहीं पाती थी और आंगे चल के वही लड़की सिर्फ चली ही नहीं बलकि दौड़ी और दौड़ी भी तो ऐसा दौड़ी की ओलंपिक में तीन गोल्ड मेडल जीत कर इतिहास रच दिया नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है सतेनर सिंग मेरी इस वीडियो को देखने और हमें इतना प्यार देने के लिए आपका बहुत भन्यवाद आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ अमेरिका महिला एतलेटिक विल्मा रेडॉल्फ की कहानी जिन्हों ने अपने जजबे जुनून और महनस से असंभव को भी संभव कर दिया तो चलिए बिना आपका समय खराब किये हम विल्मा रेडॉल्फ के इस पेड़ना दायक जीवन को सुरू करते हैं विल्मा ग्लोडियन रेडॉल्फ का जन्म तेज जुन 1940 को अमेरिका के सेंट बैतलियम नाम की जगा पर हुआ था इनका जन्म अमेरिका के एक गरीब परिवार में हुआ था वह एक आस्वेट परिवार में जन्मी थी उस समय आस्वेट लोगों को दोयम दर्जे का इंसान माना जाता था विल्मा की मां घर-घर जाके नौकराने के काम करती थी और पिता जी कुली का काम किया करते थे पिता ने दो विबा किये थे इस तरह 22 भाई बेहनों में इनका नंबर 20 था विल्मा के जन्म के कुछ समय बाद ही परिवार दूसरे सहर में चला गया यहीं से पली बड़ी और सिक्षा भी प्राप्त की एक बार बचपन में इनके पैरों में बहुत तेज दर्द हुआ जब विल्मा के इलाज के लिए अस्पताल ले जाया गया तो पता चला कि इन्हें पोल्यों हो गया है अब ये कैलिपर्स के सहरे चलने को मजबूर हो गई थी डॉक्टरों ने भी जवाब दे दिया था कि वे अब कभी नहीं चल पाएंगी जब ये अपने भाई बहनों को खेलता देखती तो बहुत दुखी हो जाती थी एक दिन वे रोने लगी मा के पूछने पोर उसने बताया कि उसका मन भी खेलने का करता है लेकिन अब वे कभी खेल नहीं पाएगी तब मा ने कहा कि उसे अपनी बेटी पर गर्व है और एक दिन वे समय भी आएगा जब वे अपने पैरों से दोड़ेगी मा हमेशा बेटी क आतम विश्वास बढ़ाय करती थी बेटी का अच्छे से ईलाज हो सके इसके लिए माने काम छोड़ दिया था परिवार बढ़ा होने के कारण घर का खर्च भी जैसे तैसे चलता था इसलिए बेटी का इलाज करवाने के लिए परिवार किसी बड़े अस्पताल के खर्ज को वेहन नहीं कर सकता था इसलिए मा सपता में दो बर 50 मील दूर इस्पताल के चक्कर लगाती थी बाकी के दुनों में घर पर ही इलाज करती थी विलमा की मा हमेशा उन्हें स्वयम को बहतर समझने के लिए पेड़ करती थी दो साल तक यही करम चलता रहा पूरा परिवार अब इनका ध्यान रखा करता था मा का आत्मिफसास और बेटी के होसलों से अब पैरों में जान आने लगी थी अब विलमा खुद से चलने की कोसिस करने लगी थी ऐसा करते हुए वे बार बार गिरती और खुद से उठती थी और उनकी मा हमेशा उनका साथ दिया करती थी दोस्तो एक मा दुनिया में एक लोती ऐसी इंसान होती है जो अपने बच्चों के लिए भगवान से भी लड़ जाती है कई सालों की कोसिस और इलाज के बदालत अब विलमा ब्रेस पहन के चलने लगी थी डॉक्टर की सलापर विलमा बास्केट बॉल खिलने लगी आखिरकर मा और विलमा की लगन रंग लाई और विलमा ने 11 साल की उमर में अपने ब्रेस उतार कर पहली बार बास्केट बॉल खिलने लगी ब्रेस उतार देने के बाद चलने के प्रयासों में वैं कई बार चोटिल हुई और दर्द सह करती रही लेकिन अपने हिम्मत नहीं हारी लगातार कोशिस करती गई आकर में जीत उसी की हुई एक दो वर्स बाद वैं बिना किसी सहारे के चलने में काइमाम हो गई 13 साल की उमर में अपने भाई बेहनों के साथ खेला सुरू कर दिया था विलमा ने अब वैं उस्कूल भी जाय करती थी एक बार स्कूल में खेल प्रतियुकता रखी गई विलमा भी दोड़ प्रतियुकता में हिस्सा लिये ली और सबसे अंतिम पर आई इसके बाद भी इन्होंने कभी हार नहीं मानी और लगातार दोड़ प्रतियुकता में भाग लेती गई हर बार हारने के बाद वैफ कोसिस करती रही फिर एक दिन वैभी आया जब इन्होंने दौड परत्योगता में प्रताम इस्तान प्राप्त किया स्कूल की पढ़ाई पूरी करने के बाद ग्रियोशन के लिए टैनेसी राष्टी रजजी विश्वित दाले में प्रवेस लिया यहां इनकी मुलाकाश कोच एंड टेंपल से हुई इन्होंने कोच से कहा कि मैं दुनिया की सबसे तेज धाविका बनना चाहती हूँ कोच को जब इनकी छमताओं को पता चला तो उन्होंने कहा तुम्हारी इसी इक्षा सकती की वज़ा से तुम्हें कोई रोक नहीं सकता और मैं तुम्हारी सहायता करूँगा तुम्हें ट्रेनिंग दूँगा ट्रेनिंग के दौरान एक भी दिन ऐसा नहीं था जब इन्होंने अपनी प्रैक्टिस मिस्स की हो अपनी मेहनात और पोज के मार दर्सन में जल्दी इन्होंने यूथ उलम्पिक टीम में अपनी जगा बना ली थी 1956 में औस्टेलिया के मेलबर्ण में हुए उलम्पिक में इन्होंने 400 मीटर रिले रेस में ब्राउंज मेडल जीता महज 21 वर्ष की उमर में विलमा 1960 में रूस में हुए उलम्पिक में वे पहली अमेरिकी महिला बनी जिन्होंने एक ही उलम्पिक में तीन गोल्ड मेडल जीते विलमा का सामना एक ऐसी धावी का जूतन हाई से हुआ था जिसे अभी तक कोई नहीं हरा सका पहली रेस 100 मीटर की थी जिसमें विलमा ने जूतन हाई को हरा कर सण पदक जीत लिया एवं दूसरी रेस 200 मीटर में भी विलमा के सामने जूतन हाई ही थी इसमें भी विलमा ने जूतन हाई को हरा दिया और दूसरा सण पदक जीत लिया तीसरी रेस 400 मीटर की रिले रेस थी, हैरानी तो तब हुई जब 400 मीटर की रिले रेस में भी विलमा के सामने एक बार फिर जूतन हाइन आई विल्मा की टीम के तीन लोग रिले रेस के सुरुआती हिस्से में तीनों ने बहुत तेज दोड़े और आसानी से बैटन बदलते गए विल्मा सबसे तेज दोड़ती थी इसलिए उनकी बारी आकरी थी जब उनकी बारी आई तो जल्द बाजी में बैटन उनके हास से छूड़ गया जूतन हाइन बड़ी तेजी से ये साथ अपने लक्षी तरह बढ़ रही थी ये देख के विल्मा ने बैटन उठाया और इतनी तेजी से दोड़ा कि सब देखते रह गए विल्मा की बहादुरी, महनत और लगन ने जूतन हाइ को तीसरी बार भी हराया और अपना तीसरा गोल्ड मेडल जीत कर विल्मा ने इतिहास रच दिया विल्मा ने दुनिया की सबसे तेज दोड़ने वाली महिला बनने का सपना साकार कर दिया था विल्मा दौड प्रतियुकता में तीन गोल्ड मेडल जीतने वाली अमेरिका की प्रिथम आस्वेत खिलाडी बनी और ये 60 की दर्सक की सबसे तेज धाविका भी थी अकबारों ने उसे ब्लैक गेजल की उपादी से नवाजा बाद में वे अस्वेत खिलाडियों के लिए एक आदर्स बन गई इनके घर वापसी के बाद एक भोश समारों का सम आयोजन किया गया जिसमें स्वेत आस्वेत अमेरिके उन्हें एक साथ हिस्सा लिया विल्मा रेडॉल्फ के लिए ये जीत सबसे बड़ी जीत थी उन्होंने डॉक्टर की बाद को जूटा साबित कर दिया था अपनी इन उपलब्दियों का सुरे विल्मा ने हमेज़ा अपनी मा को दिया इनका कहना था कि यदि मा ने त्याग नहीं किया होता तो आज वे इस मुकाम तक नहीं पहुँच पाता 12 नवंबर 1994 में विल्मा ने 54 वर्स की उमर में दुनिया को अलविदा कह दिया था एक अपंग महिला का यह कारणामा इतिहास में दर्ज है और जीतने की इक्षा रखने वालों के लिए एक प्रेणा दायक पुंज है यह उन लोगों के लिए सबक है जो अपनी आसफलता के कितने ही बहाने बताते हैं और परिस्तितियों को दोस्द देते रहते हैं लेकिन सबक अलता हिम्माद, साची, संकल्पित लोगों की दासी है यह सिद्ध किया विल्मा रेडॉल्फ में विल्मा रेडॉल्फ को हमारा सत-सत नमन है आपको विल्मा रेडॉल्फ की ये बायग्राफी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं और नेस्ट किस महान इंसान की आप बायोग्राफी देखना चाहते हैं वो भी हमें जरूर बताएं इस वीडियो को जाज़दा शेयर और सब्सक्राइब करें ठैंक यू दोस्तों